Mehrangarh किले में सात द्वार है, जिनका उपयोग Mehrangarh किले में प्रवेश करने के लिए किया जा सकता है। ये सात द्वार विभिन्न शासकों द्वारा बनाए गए हैं और बीकानेर और जयपुर सेनाओं पर जीत के सम्मान में बनाए गए हैं। Mehrangarh किले में स्थित मुख्य महल मोती महल, फूल महल, शीश महल, जनाना, दूध, तख्त विलास और झांकी महल है। किले के अंदर दो मंदिर भी स्थित हैं, चामुंडी देवी मंदिर और नागनेचियाजी मंदिर, जो क्रमशः देवी दुर्गा और कुल देवी को समर्पित है। Mehrangarh किले के भीतर एक संग्रहालय भी है, जो पालकी, संगीत वाद्य यंत्र, शाही पालने, वेशभूषा, हथिया हथियार, फर्नीचर और चित्रों का एक समृद्ध संग्रह प्रदर्शित करता है। Mehrangarh किला एक खड़ी चट्टान पर सौ फीट भव्यता में खड़ा है। जोधपुर के क्षितिज से 400 फीट ऊपर जले हुए लाल बलुआ पत्थर भव्य, अजय और फिर भी एक अजीब भूतिया सुंदरता के साथ है। सूरज के घर के बारे में बहुत कुछ लिखा गया है। वास्तव में ये पूरे राजस्थान में सबसे प्रभावशाली में से एक है। इसके अनुपात इतने विशाल है कि रुडयार्ड किपलिंग ने इसे दिग्गजों का काम कहा। आज इसे भारत में सबसे अच्छे संरक्षित किलों में से एक माना जाता है। पूरे भारत में आनंदमय झूला उत्सव का एक अभिन्न अंग है, जो वसंत या मानसून के मौसम के आगमन का प्रतीक है। दोनों रोमांस और प्रजनन क्षमता से जुड़े हैं। मानसून के दौरान मारवाड़ के उद्यान महलों में झूले लगाए गए थे, जब महाराजा शाही महिलाओं के साथ समारोह में भाग लेते थे। धातु के फ्रेम पर लगे साबुन के पत्थर से बने इस झूले को आधार पर चार हंस के आकार के हुक से जुड़ी जंजीरों का उपयोग करके लटका दिया गया था। झूलने का कार्य प्राचीन भारतीय ग्रंथों में प्रजनन अनुष्ठानों से जुड़ा हुआ है, जिसमें एक पुजारी या सन प्रभु झूला पर झूलता है, पृथ्वी और आकाश को जोड़ता है और अपनी भूमि और लोगों पर स्वर्ग का आशीर्वाद मांगता है। विविध इतिहास और सांस्कृतिक विरासत से जुड़े होने के अलावा Mehrangarh किला एक वास्तुशिल्प आश्चर्य हैं। किले को राजस्थान राज्य के लुभावने किलों में से एक माना जाता है। जोधपुर में स्थित Mehrangarh किला शायद भारत के अंदर सबसे बड़ा किला है। यहाँ राव जोधा मार्ग पर चौदह सौ उनसाठ के आसपास काम कराया गया और 410 फीट की दूरी पर शहर को मजबूत करने की व्यवस्था की गई है। अपनी सीमाओं से घिरे वर्तमान समय के कुछ महलों से महलों में अपनी अप्रत्याशित इच्छा की को स्वीकार करने के लिए दुरुस्त स्थान है। जैसे ही शहर उतरना शुरू होता है, एक जिगजैग दर्शाता है। घर के एक तरफ कैतरी सिंह सोडा छाता है, जो एक योद्धा है, जो Mehrangarh की सुरक्षा पर दस्तक देता है। Mehrangarh किले का नाम Mehar-garh से लिया गया है। मेहर का अर्थ है सूरज और गढ़ का अर्थ है किला। स्थानीय भाषा के उच्चारण के कारण Mehar-garh को Mehrangarh के नाम से जाने जाना जाने लगा। ये Mehrangarh किले के अंदर ऐतिहासिक केंद्र राजस्थान में एक सुसज्जित गैलरी की दुकान है। इंटीरियर का घर यहूदी बस्ती का घर है, जो वर्तमान युग में एक रिक्शा है और काउंटी एक्सपेंड द्वारा क्यूरेट किया गया है, जिसने गुजरात के शासक के खिलाफ लड़ाई लड़ी है। ऐतिहासिक केंद्र अनुष्ठानों, वीजा, वेशभूषा, ललित कला और एक समृद्ध युग के बारे में विरासत दिखाता है। Mehrangarh में स्थित कला राजस्थान का एक महान संग्रहालय है। महल संग्रहालय के एक हिस्से में यहाँ पुराने शाही महिलाओं का वर्गीकरण है। बहुत समय पहले राव जोधा नाम का एक महत्वाकांक्षी राजा जोधपुर में एक राजसी पहाड़ी के पास आया और उसमें से एक राजसी किला बनाने का फैसला किया। उसने ढेर मन से अपने आदमियों को आदेश भेजा कि वो पहले पहाड़ी पर रहने वाले लोगों को हटाकर उसकी इच्छा को पूरा करे और फिर अपने सपनों के किले की नींव का निर्माण करे। शाही का पालन करने वाला हर कोई एक बूढ़े आदमी को छोड़कर एक संत को छोड़ देगा, जिसे चिड़िया वाले बाबा के नाम से जाना जाता था, क्योंकि वो पक्षियों को खिलाने और उनकी देखभाल करने में प्रसन्न था। राजा के शासनादेश में से बहुत परेशान होकर संत ने राजा को श्राप दिया कि यदि वह पहाड़ी पर अपने सपनों का महल खड़ा करता है तो उसका राज्य बार बार सूखे से प्रभावित होगा।
भयानक श्राप सुनकर सितबत स्तब्ध और भयभीत राजा ने चिड़िया वाले बाबा के चरणों में आत्मसमर्पण कर दिया और क्षमा मांगी। अपने शब्दों को वापस लेने का असमर्थ संत ने शाप को बेअसर करने का एकमात्र उपाय प्रस्तुत किया। राज्य के किसी व्यक्ति को जानबूझकर जिंदा कफन जिंदा दफन करके अपना जीवन देना होगा। जब राजा अपनी प्रजा के बीच एक उदकार उदकारता खोजने में विफल रहा तो राजा राम मेघवाल नाम का एक नेक दिमाग वाला व्यक्ति अपने जीवन का बलिदान देने के लिए आगे आया और इस प्रकार राजा राम मेघवाल को एक शुभ दिन और एक शुभ स्थान पर जिंदा दफनाया गया ताकि Mehrangarh किले की नींव रखी जा सके। राजा राम मेघवाल के महान बलिदान को श्रद्धांजलि देने के लिए किले की जगह पर उनकी कब्र के ऊपर एक बलुआ पत्थर का स्मारक बनाया गया था। शाही परिवारों की महिलाएं अक्सर पति की मृत्यु की स्थिति में या एक विजयी प्रतिद्वंदी द्वारा अपमान से बचने के लिए अपने पति की अंतिम संस्कार की चिता पर खुद को जिंदा जलाकर सती होती है। Mehrangarh किले में लोहा पोलो गेट के बाईं ओर पूर्व राजाओं में से एक महाराजा मान सिंह, जिन्होंने वर्ष 1843 में सतीवती की पति या पत्नी के लगभग पंद्रह या तो हस्तचित्र है। Mehrangarh किले में देखने के लिए कई अन्य चीजें हैं, जैसे कि फूल महल, चांदी की कलाकृतियां, लघु चित्र और पेंटिंग, किले द्वारा पेश किए गए नाले, नीले शहर के व्यापक दृश्य, फिर भी सूरज का किला, सती के निशान और राजा राम मेघवाल के स्मारक स्थल के लिए देखने वालों की आत्मा को हिला देता है। राव जोधा की रथरा जनजाति की नाबद हर हार भारत में जोधापुर के जन्म स्थान के रूप में स्वीकार कर रही है। उसने जोधापुर को मारवाड़ के केंद्र के रूप में स्थापित किया। वो व्यक्तिगत रूप से औसतन 24 बच्चे थे और पांचवें रेथरोस लाडर बन गए। हालांकि पद के इस खंड को प्रवेश मार्गों के संबंध में उठाया गया है। प्रवेश मार्गों पर देख, देखे गए बहुत बहुमत हैं। जयपाल और महाराजा मान सिंह ने 1806 में जयपुर और बीकानेर में संपत्ति की विजय की प्रशंसा की। 1707 में मुगलों से अधिक विजयपुर ने प्रशंसा की दिशा में काम किया।
डैड कागड़ा पुल में अभी तो तोपखाने द्वारा हमले का निशान है। किले के कई बुजुर्ग किले के कई बुजुर्गों में लौह पुल अंतिम प्रवेश द्वार है। तुरंत एक तरफ बारिश की निशान है जो अठारह में अपने महत्वपूर्ण महाराजा मान सिंह की स्मारक सेवा की आग में जल गए थे। राव जोधा ने राव नाहरा की मदद से मंडोर से 9 किलोमीटर दूर बोचेड़िया पहाड़ी पर किले की नींव रखी। किले की नींव चरण जाति के ऋषि की पुत्री श्री करनी माता ने रखी थी। चूंकि राठौर के मुख्य देवता सूर्य देवता थे, इसलिए किले का नाम Mehrangarh रखा गया, जहां मेहरान का अर्थ सूर्य और गढ़ का अर्थ किला था। किले की नींव राव जोधा के शासनकाल के दौरान रखी गई थी और कई शासकों द्वारा जारी रखा गया था। माल्डेन।